जैहें दोस्तों, भाईवों युवएनों चलिए आज इस वीडियो का कलास ठीरी में वीडियो का पार्ट-फॉर लेके आएं हैं। जो संख्याओं का जोर और गठाओ इस वीडियो में देखने को मिलेगा। पाटफोर का ए मिलेगा क्योंकि इसके आगे और भी तरह तरह के कॉंसेप्ट हम देगे इसी में तो चलिए कुछ देर समझ दीजिए और आराम से इसको समझने का प्रयास कीजिए जहां आपको कठनाई होगा वहां आप इस वीडियो को देख करके अच्छे से समझ और जान प इस वीडियो में देखिए प्रस्णावली नो है नो को पुरा इसको हम देखेंगे जाने पिना समय को देखिए करा माउखीक हल यानि की अपने मुह के द्वाया यानि जो आवाज निकलते हैं उसी के द्वारा डारेक्ट खाली अस्थानों को भरना है तो देखिए पांच और साथ है ठीक है तीन और आठ ग्यारा है नो साथ नो साथ हो जाएगा सोल ठीक इसी परकार से आठ में से चार को घटा देना है तो चार बचेगा बारा में से साथ घटाएंगे तो पांच बचेगा सल्ला में साथ घटाएंगे तो आठ बचेगा इसी परकार से 6 और 5 को जोड़ देंगे तो 11 हो जाएगा 18 में से 12 को घटाएंगे तो 6 बचेगा 20 में से 5 को घटाएंगे तो 16 बचेगा 18 में से 7 को घटाएंगे तो 18 में 7 को 9 और 8 को जोड़ेंगे तो हो जाएगा 17 9 और 8 को जोड़ेंगे तो क्या जाएगा सब्सक्राइब है। नौब को जोड़ेगा पंद्रह, ग्यारा में से चार को घटा देंगे, तो साथ बच्छाएगा, पंद्रह में से साथ को घटा देंगे तो बच्छाएगा, आठ चलिए हमने एक मौकिक को बिएर किया, जोड़ा और घटा दोनों MIX था, अब इसमें कर रहा है, मौकिक स्थानों को भड़े तीन पांच आठ चार बारा इस परकार से जोड़ते जाना साथ चार साथ ग्यारा छो आठ्ठा एगारा छो सतर ठीक है तीन छो नो साथ सोलग डारेक्ट जोरियेश से मुंसे पांच 7 12 और 9 21 ठीक है 8 7 15 5 20 चार 60 23 23 दो 16 12 14 28 28 88 01 0 66 रहेगा 5 510 देखिए 5 5 10 जो 16 ठीक है अब कराई खाली अस्तानों खाली जगहों को भरना है यहाँ देखिए 6 है पलस यहाँ खाली अस्तान है यहां नो है डारेक्ट आया है तो छे में कितना जरेंगे तो नो आ जाएगा तो छे पलस तीन नो छो तीन नो ठीक है इसी परकार से साथ में से कितना घटाएं की पांच आएगा तो दो घटाएं गया है आठ में से कितना घटाएंगे की जीरो जो रहेंगे की जीरो ही रहेग तो चार है ठीक है शत्रह है एंसर तो कितना घटाएंगे नो यहां यहां सत्रह है तो माइनस तो यहां सत्रह लाना है तो कितना घटाएंगे कि सत्रह आएगा तो मान के चलिए यहां पर पचीश रखिएगा तब यहां पचीश रहेगा तब माइनस आठ किजिएगा तो सत्रह आ जाए यहां तक हो गया आठ साथ बंद्रह ठीक है अब देखिए खाली अस्थानों में पलस देखिए पलस या माइनस से भड़ें तो पांच यहां एंसर ते डारेक्ट बारा तो पांच जोर यहां देखिए जोर साथ बारा हो जाएगा अब यहां एंसर है पांच तो नो में से नो माइनस चार यहां है नो एंसर तो छो जोर तीन नो हो जाएगा यहां है नो यहां है चार तो यहां नो में माइनस चार देखिए यहां चार एंसर लाना है तो नो में माइनस पांच को घटाएंगे तो एंसल आजाएगा चार छे माइनस छे यहाँ जीरो साथ जोर साथ यहाँ चौदर इस परकार से आप देख करके कर सकते हैं अब मान गियात करें डारेक्ट कहता है तो छो तिन नो एक एक दो ठीक है चार एक पांच एक दो तीन ठीक है पांच जीरो में पांच में जीरो जो रहेंगे तो पांच साथ में दो नो ठीक है पांच दो साथ हो गया दो चार छे हो गया तो एक तीन चार हो गया पांच में से दो घटेगा तो तीन छो में से तीन घटेगा तो तीन आठ में इस पांच घटेगा तो तीन चार में इस दो घटेगा तो ठीक है आठ में से घटेगा आठ में से एक जूटेगा तो नो छो दो आठ कोई दिकत नहीं पांच में पांच चार नो चार पांच नो छो तीन नो इस परकार से आगया सब्सक्wang सब्सक्राइब जिए साथ होगया ऊच्छो एक साथ हो गया इस परकार से इस इस SS है इस परकार से 104 और 263 को जोड़ना है इसको आप खुमबरक में लिए देखिये तीन चार को जोड़ी है तो साथ हो जाएगा छो और जिरो को जोड़ी है तो छो हो जाएगा दो और एक को जोड़ी है तो तीन हो जाएगा इस परकार से चलिए इसको आप हमबर्क में लिए दोस्तों या आप असानी से करिए वीडियो को रोकिए या लिखिए इसको 420 है तो 420 लिख लिजिएगा 420 और 350 लिख करके जोर दीजिएगा 300 जोर 350 इस परकार से एंसर ला दीजिएगा इधर जोर करके जीरो में जीरो तो जीरो हो जाएगा और 2 और 5 साथ हो जाएगा 3 और 4 साथ हो जाएगा इतना इंसर रहेगा इस परकार से आप इसको हमबर्क में लिजिए चलिए घटाईए 89 में से 15 घटाना है तो 9 में से 5 घटेगा तो अंसर आ जाएगा 4 फिर 8 में से घटेगा तो बजाएगा 7 इस परकार से आपको घटाना है चलिए इसको भी है हमबर्क मिलेजिए बिल्कुल आसान है कर लीजिए जोड़िए 1, 2, 1, 3, 2, 4, 6 जोड़िए इस परकार से जोड़ना है आपको 0, 0, 0, 0, 0, पांक चार, नउ इस परकार से जोड़ना है आपको कर लीजिए अगा कोई दिकत नहीं है चलिए इसको हमबर्क मिलेजिए दोस्तों बिल्कुल आसान है अब घटाईए 0 में 0 घटेगा तो जेड़ भटेगा तो साथ हो जाएगा एंसर चलिए इसको भी आप अब लोग आप हम वर्क मिलीजे बिल्कुल आसान है आसानी से कर लिजेगा कोई दिकत नहीं जो यह तीन अंका है पांच एक छो दू आठ तीन एक चार चार याठ कोई दिकत नहीं दो छो आठ जीरो आठ पांच एक चो तिन नहीं चलिए इसको भी हम वर्क मिलीजे बिल्कुल आसान है दोस्तों आसानी से असके शोट लिजेए वीडियो कर लोग किलिक करके किरिए कोई दिकत नहीं पांच दू साथ दू नू सबको तो जोरना ही है नो जीरो तीन तीन एक चार तीन एक चार दू छो इस पर चांग को में लिखें और जोरे 105 है देखिए 105 लिखा गया 220 है 220 लिखा गया 340 340 लिखा गया अब जीरो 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 और पांच तो यहां पांच के पांच ही रह जाएगा चार दू छो छो के छो रह जाएगा तीन दू पांच पांच एक छो हो जाए चलिए इसको हम लोग देख लिए अब 211 है तो 211 लिखिए 211 है फिर 108 है तो 108 लिखिए 108 ठीक है इसके बाद 530 है तो 530 लिख दीजिए ठीक है अब इसको जोर दीजिए अब इसके जोर दीजिए आठ एक नो के नो हो जाएगा ठीक है एक और तीन चार हो जाएगा 213 पांच आठ हो जाएगा कोई दिकत नहीं इस परकार से आप इसको बना सकते हैं कोई दिकत नहीं है आप कर सकते हैं कड़िए हाल करें 35 में कितना जोरने पर habits how to the देखिए 48 क्या है 48 जब इस परकार का प्रस्ण रहे आपको तो 48 में 35 में कितना जोरना परे कि 48 होगा तो 48 में डारेक्ट 35 को घटा दीजिए इस परकार से घटा दीजिए अब इहां क्या करना है आठ में से पांच घटेगा तो तीन ठीक है चार में से तीन घटेगा तो एक यानि कि 13 को जोर देंगे 35 में तो 48 होगा एंसर इसी परकार से 48 में 48 से 32 कितना कम है तब 32 तो डारेक्ट है अब तो नहीं कर सकते हैं तो 48 पर 22 को घटा दीजिए अच्छा से और यहां 32 घटा दीजिए इसमें देखिए 32 घटा दीजिए तो 32 घटा ये गता तो 8 में से 2 घटेगा तो 6 चार में से घटेगा 13 घटेगा तो एक यानि 140 कम है 48 से 32 सुल्ला हकम है ठीक है ऐसी भी पढ़ने वाले चीज़ है सुल्ला सुल्ला हो गया इसी परकार से 20 में कितना जोरे कि 30 हो जाएगा तो 10 डाडेक्टे जोर सकते हैं आप जब 30 लाने हैं 20 तो पहले सही है 20 में कितना जोरे कि 10 30 हो जाएगा 30 में सुल्ला जोरने पर कितना हो जाएगा तो सुल्ला नब बतिस सुल्ला जोरतिया 48 हो जाएगा जो अभी हमने किया इसके पहले इसी परकार से आपको सभी को हल करना है तो इसको आप फंबर्क लीजिए दोस्तो बिलकुल आसान है कर सकते हैं आप बिलकुल आसान है कुछ है ही नहीं थोरा सा और समय दीजिए तो हम आगे का स्टेप और बता देते हैं अच्छे से चलिए थोरा सा ही बचा है इसको आप देखी लीजिए एक दो स्टेप और देख लेते हैं चलिए इसको देखिए अब 18 नमबर का एक आदमी की उम्र अपने दोनों पुत्रों के उम्र के योगफल के बराबर है एक पुत्र की उम्र 32 वर्स तदा दूसरे की 24 वर्स है तो उस आदमी की उम्र क्या है तो ये दोनों को जोड़ देना है 32 और 24 को जोड़ दीजिए तो डारेक्ट कितना जाए यहां 32 है यहां 24 है तो चार दो छे हो गया यहां पर तिन दो पांच हो गया यानि कि आदमी की उम्र 56 है कराज दोर खे दोनों पुत्रों के उम्र के योग फल जे हुआ बराबर है यानि एक आदमी तो 56 प्रस का पिता हो गया इवह एक आदमी इसी प्रकार साब को बना लेना जोड़ के चलिए नीचे बनाते हैं यदि कोई संख्या 35 से 12 अधिक है तो वह संख्या क्या है? तो इसको दोनों के जोड़ दीजिए 35 और 12 को डारेक्ट इसमें कुछ है ही नहीं 35 और 12 को जोड़ देना है दोस्तों 35 और 12 को जोड़िएगा तो क् साथ हो जाएगा, этих शनंख्या 45 संह थीक है तो वह संख्या क्या थी यह 24hr, ने थींustूल Capellas यह थीए इसी प्रगार से, आप इसको बनाईयों कोई दिक्कत ने, का तौ comedстр का गटाओ के गुंध हर्म, इसको भी समझ लिजिए, निम्नांकित योगफ़लों को देखे, आठ चार बारा है, चार आठ बारा है, दस वीच तीस है, बीच दस तीस है, एक सो दस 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 तीस है, एक सो दस दस तीस है, एक सो दस तीस है, एक सो दस तीस है, एनि उल्टा जोड़ यह यहां भी आप देखते हैं कि करम बदल कर जोगने पर योगफल नहीं बदलता है तो गुंधर्म टू का नियम देखिए तीन संख्याओं को करम बदलकर जोरने पर योगफल समान होता है चार जीरो चार पीछे रहेगा उसको बदलकर जोरिएगा तो कोई दिकत ने उतना ही रहेगा योगफल गुंधर्म तेरी देखिए किसी संख्या को जीरो जोरने पर संख्या नहीं बदलती है पुना इस घटाओं को देखें दस में से माइनस जीरो घटाएं तो दसी रहेगा बीस में से माइनस जीरो घटाएं तो बीसी रहेगा जीरो में से जीरो घटाएंगा तो भी जीरो रहेगा ठीक है इसी प्रगार से गुंधर्म चाह देखे किसी संख्या में जीरो घटाने या संख्या नहीं बदलती है देखिए पुना इसे पांस में से माइनस पांस घटाएंगा तो जीरो रहेगा दस में से दस घटाएंगा त जिरो रहे गए dream 5 देखेए किसी संख्या में उसी संख्या को गणताने पर सुनने परा आप्थ होता है चार संख्याλλά ओं का जोड के कि तीन चार पांचे को जोड़ें और के तीन चार तिन शाथ पांच 12 शो 18 3 जो चार साथ25-30 EV 12, 16, 18. इनसा आ पह गया नहीं, इस जोर दिया गए बाकि बाकि बाकि, देखे. 3 जोर यहाँ साथ हो गया. 7 और जोर, 5, यहां पहरा पूस कि बारा हो गया. 12 और जोर जोर ऑया झाल करेके 12, 6, 18 यहाँ ढ़कि- दुसरी बाजोर, तुसरी बीदी देखे. इस परगार से भी जोड़ सकते हैं आप दो-दो का सम्मूँ बना करके चरन करें तीन जोड़ चार साथ हो गया है पांच जोड़ छे ग्यारा हो गया है साथ जोड़ ग्यारा अठारा हो गया है दो-दो का सम्मूँ बना करके सब्सक्राइब यहां पर कर लिया गया इसे पर सुधारान 30-20-15-11 तो पर इसके एक एक करके जो रिया पांच एक पांच छे चे का छे हो जाएगा यहां पर एंसर देखिया यहां ठेखे है यहां भी दखिए 6 है हम डालेक्ट जोड़ रहे हैं एक एक दो दो चार चार तिन साथ आ गया यहां पर यहां भी दखिए 7 इसका चरन भी दखिए 0-0 जूदे को कुछ नहीं 5-1-6 हो गया 3-2-5-5-5-6-6-7 हो गया कोई दिक एकाई का यह उखफल 0-0-0 हो गया 5-1-6-6-6 हो गया यहां पर 3-2-5-5-5-6-6-7 कोई दिकत नहीं साथ हो गया इस परगार से आप कर सकते हैं दोस्तों दूसरी बिधी में 30-20-50-50-10-60-5-65 है नहीं 65 हो रेक दखिए यहां पर इसे 64 हो गया डारेक्टे जोड़ लिजेगा इसे करके तो हो जाएगा 1-5-6-6-6 हो जाएगा 5-1-2-2-2-4-4-3-7 हो जाएगा कोई दिकत नहीं आप आरहानी से कर सकते हैं इस परगार से 5-1-6-6-6 हो जाएगा 1-2-2-2-4-3-7 हो जाएगा पचास इसको तो ऐसे कर दिया गया है डारेक्टे 30-50 किया गया है 15-1-6 किया गया है इसको जोड़ दिया गया 76 इस परकार से उदारन थिरी 123-2-3-3-1-1-2-6 कामान ग्याद करना है दोस्तों ये आपका होमबर्क में रहेगा क्योंकि सब हम ही बता देंगे तो आप प्रेक्टिस कब कीजिएगा तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट परस्णावली 10 को ले करके आएंगे ये रहेगा वीडियो का पार्ट फोर का भी क्योंकि दोस्तों आप मेहनत करिए तभी कुछ हासिल होगा नहीं किजेगा तो नहीं हासिल होगा इसके आगे आप बहुत कुछ सीखने को मिलेगा नेक्स्ट वीडियो इसी परकार का रहेगा जो की आपको और मज़ा आएगा चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं तब तक लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद थोड़ा सा समय दे करके छोड़ा-छोड़ा वीडियो इसलिल दे रहे हैं कि आपको इस तब आप समझने में मज़ा आएगा तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए thank you and bye bye